हमारे देश में लगभग क्रिशी सिचाही के 65 प्रतिशत एवं पीने के पानी की 85 प्रतिशत आवश्शक्ता की पूर्ती भूजल के द्वारा की जाती है बार-बार पढ़ने वाले सूखे, शुष्क मानसून के कारण होने वाली कम बारिश ने भूजल की उपलब्धता पर बुरा असर डाला है जमीन में पानी की उपलब्धता को जानने के साधन उपलब्ध ना होने के कारण पानी का अनियमित प्रेयोग हो रहा है पानी की उपलब्धता का पता ना होने के कारण बोरवेल ये कुएं का तब तक दोहन किया जाता है जब तक वो सूख न जाए इससे जमीन में जलस्तर दिन बदिन घट रहा है घटते भूजल भंडार को देखते हुए भविश्य में पानी की बढ़ती मांग को पूरा करना एक बहुत बड़ी चुनावती होगी कुओं का प्रभावी प्रबंधन और उपलब्ध भूजल का कुशल उपयोग हमारे भूजल को बनाए रखने के लिए सबसे अच्छा विकल्प है यदि कुओं का प्रबंधन व्यक्तिगत स्तर पर पहुँच जाए तो भूजल का प्रबंधन प्रभावी हो सकता है यदि भूजल प्रबंधन को बहतर बनाना है तो जल स्तर को मापना बेहत ज़रूरी है वाटर लब ने बोर्वेल में जल स्तर को मापने के लिए दुनिया का पहला बोर्वेल मॉनिटरिंग आप भूजल तयार किया है ये एक यूजर फ्रेंडली, एंड्रोइड आधारित, बहु भाशिक एप है किसानों को इस एप के कई फायदे हैं इसके द्वारा बोर्वेल में पानी की उपलब्दता की जानकारी किसानों को मिलती है जिससे वो अपने बोर्वेल में पानी का अवश्शक्ता के अनुसार उपयोग कर शेश जल की बचत करेंगे पानी का उपयोग और इचार्ज, इस से पानी के स्तर में होने वाले उतार चढ़ाओ को समझ कर पानी का उचित प्रबंधन करके बोर्वेल में ज्यादा दिन तक पानी को बनाये रखा जा सकता है. गर्मियों में फसलों के नुकसान का मुख्य कारण बोर्वेल में पानी की उपलब्दता की जानकारी का अभाव है. बोर्वेल के इस मौसम में सूखने पर कई किसानों को फसल का कुछ हिस्सा छोड़ना पड़ता है भूजल एप से किसानों को बोर्वेल में पानी की उपलबदता की जानकारी मिलेगी उन्हें पानी की उपलबदता के आधार पर फसलों के चयन हेतु मार्ग निर्देशन दिया जा सकता है इससे किसानों को लाबदाई क्रिशी पददियों को अपनाने में मदद मिलेगी बोर्वेल के नियंतरित उपयोग से पंप की मरमत कम हो जाएगी बोर्वेल के नियंतरित उपयोग से बिजली की बचत की जा सकती है आईए, अब हम कुछ किसानों के अनुभवों को सुनते हैं अब बोर्वेल का उपयोग कैसे हो रहा है? गन्ने की खेती जन्वरी से शुरू होती है उसके बाद ही हम बोर्वेल का उपयोग शुरू करते हैं इसलिए हम जन्वरी से मई और मानसून तक बोर्वेल का उपयोग करते हैं हमारे यहां दिन में 8 गंटे और रात में 10 गंटे बिजली रहती है मैं एक सब्ता में 4 दिन बोर्वेल चलाता हूँ और खेत के तलाब में पानी स्टोर करता हूँ एक दिन के लिए बिजली बोर्ट का शटडाउन रहता है लेकिन मैं बाकी दिनों में बोर्वेल चला कर खेत के कुए में पानी जमा करता हूँ और मैं फिर कुए से अपने खेतों की सिचाई करता हूँ बोर्विल के उपियों का क्या आसर है? हर किसी को सिचाई के लिए पानी की अवश्यक्ता तो होती ही है हर कोई नई फसल लेना चाहता है और इसलिए पानी की अवश्यक्ता को पूरा करने के लिए एक नया बोर्विल ड्रिल करता है इन सब का प्रभाव ये है कि भूजल स्तर नीचे जा रहा है हमें मई महिने के दौरान पानी की कमी का सामना करना पड़ता है अगर हमें शुरुवात में डेड़े इंच पानी मिल रहा है तो मई में एक इंच या आधा इंच पानी मिलता है किसानों ने बहुत सारे बोर्विल डिल किये हैं इसलिए तो भूजल का स्तर नीचे ही जा रहा है जन्वरी में भूजल स्तर काफी उपर रहता है लेकिन बाद में भूजल का स्तर नीचे ही चला जाता है और तब हमें फसलों के लिए पानी की बहुत कमी होती है भरपूर कमी होती है बोर्विल में पानी कितना है ये समझने के लिए क्या किया जाता है नए बोर्विल में मोटर स्थापित करने के समय जल स्थर की जाच की जाती है मोटर स्थापित करने के बाद पानी के स्थर की जाच कभी नहीं की जाती मोटर के चलने की अवधी के अधार पर ये अनुमान लगाया जाता है कि मोटर और कितना देर चलेगा और कितना पानी मिल सकता है इसी के अधार पर हम अंदाजा लगाते हैं भूजल स्तर को मापने के लिए अभी तक कोई विशेश तकनीक उपलब्द नहीं है मोटर लगाते समय कैमरा से भूजल स्तर का माप ले लिया जाता है भूजल स्तर केवल उस समय मापा जाता है जब मोटर लगाया जा रहा है मोटर लगाने के बाद हम कुछ नहीं कर सकते बोर्विल में जल स्तर को जानने के क्या लाब है ये बहुत आवश्यक है ये फसल नियोजन में मदद करता है, पानी की उपलबदता के अनुसार फसल का चैन किया जा सकता है बोर्विल में पानी कितना है और पानी की उपलबदता क्या है ये जानना किसानों के लिए बहुत फायदेमंद है किसान ये तैक कर सकते हैं कि वे वार्षिक फसल लेंगे या मौसमी फसल लेंगे या फिर सबजी आउगा सकते हैं ताकि अधिक से अधिक उत्पाद उन्हें मिल सके ये लाब है बोर्विल में जल्सतर को जान लेने का यदि हम बोर्वेल में पानी की उपलब्दता को जानते हैं, जल स्तर को जानते हैं, तो हम निश्चित रूप से ये तैय कर सकते हैं, पि कौन सी फ़सल ले सकते हैं और कौन सी नहीं ले सकते हैं, चाहे वो गन्ना हो, या फिर सबजिया हो, या फिर कोई भी दूसरी फ़सल हो भूजल एप के बारे में आप क्या सोचते हैं? हमें अभी एप का डेमो दिया गया है हम सभी डेमो देखकर बहुत ही खुश है भूजल एप को उपयोग करके हम पंप करने से पहले और पंप करने के बाद भूजल स्तर को सपष्ट रूप से समझ सकते हैं यदि हम आठ घंटे बोर्विल चलाते हैं, तो हम भूजल स्तर की गिरावट और पानी की उपलब्धता को समझ सकते हैं। ये ग्यान हमें उपलब्ध पानी का कुशलता पूर्वक उपयोग करने और फसल नियूजन के लिए उपयोगी है। हम ये भी तैकर सकते हैं कि यदि पानी कम उपलब्ध हो, तो ड्रिप सुचाही का उपयोग करें। यदि हमें बोर्विल की गहराई का अनुमान है और एप के द्वारा जल स्तर का यदि प्रति दिन हमने जाच किया, तो हमें यह पता चलता है कि जल का स्तर कितने फूट पर है, 50 फूट पर है या 100 फूट पर है याजितने भी फूट पर है। यदि हम दैनिक रूप से एप का उप्योग करते हैं, तो हमें जल स्तर की गिरावट कभी पता चलेगा, और ये हमें बोर्वेल के लिए जल संगरक्षन के लिए मार्क दर्शन करने में मदद करेगा. निश्चित रूप से अगर हम बोर्वेल में पानी के स्तर को जानते हैं, तो हम ये तै कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से कि वर्ष के दौरान किन फसलों को लेना चाहिए और किन फसलों को नहीं लेना चाहिए. फसलों के चयन की योजना बना कर हमें की योजना बद रूप से फसल लगा सकते हैं और फसलों का लाब ले सकते हैं.